नमस्कार मैं हूँ जीतेंदर पांडे और आप देख रहे हैं खबरी चस्मा भारती किसान और भारती जवान दोनों ही अपनी कारे में लगातार तक पर रहते हैं भारती जवान जहां भारती सीमा पर रखकर विदेशी आक्रमनों से देश को बचाये रखता है भारती किसान लगातार अपनी क्षेतों में काम करके देश की अर्थ व्यास्था को मजबूत बनाये रखता है लेकिन सरकार के द्वारा किये जा रहे दावे क्या किसान तक पहुंच रहे हैं इन्हीं बातों पर आज हम चर्चा करेंगा एक छोटा सा मुद्दा मैं आपको दिखाता हूँ, यह आप मेरे दोनों तरब देख सकते हैं, जो बार लगे हुए हैं, यह कोई अंतर राश्ट्री बार्डर के बार नहीं है, यह किसान द्वारा अपने खेतों को सिक्की और करने के लिए बार लगाए गये हैं, बार और किसान अपने खेतों को सिक्कीर करके भी आपसे बाड लगा रहा हैं, यह देख सकते हैं, इस नियम नहीं तो ला दिया, कि नहीं, गोवंस हत्या या गोवंसों को प्रताडित करना जुर्म है, तो क्या इन तारों से गोवंस प्रताडित नहीं हो रहे हैं? उन बेजवान अब तक तो किसान बाढ़ होर सुखे से प्रभावित होता था जिसके एवज में उन्हें मुआबजा भी मिल जाता था पर क्या गोवन्सों द्वारा बर्बाद की गई फसल का उनको कोई मुआबजा नहीं मिलना चाहिए या सरकार को कोई घ्रामी डस्तर पर एक ऐसी यूजन की बरबादी अपनी आखों से ही देखता रहें किसान चाहे जो भी प्रबंद कर ले गोवन्स खेत तक पहुंची जाते हैं इस प्रकार तमाम ऐसी बहुत ही योजनाये हैं जो ग्रामी डांचल तक नहीं पहुंच पाती है सरकार को किसानों पर भी ध्यान देना चाहिए करेंगा तभी देज बरते हैं ऐसी ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें खबरी चस्मा धन्यवाद